सर्व समिका वह त्रिकोण मिती समिकरण हमने त्रिकोण मिती अनुपात साइन थीटा, कॉस थीटा, टैन थीटा, सेक थीटा, कोसेक थीटा, कॉर्ट थीटा के आपस में संबंध को जाना है इन संबंधों में हमने एक संबंध Sine Square Theta Plus Cos Square Theta Is Equal To One देखा है यह संबंध Theta के सभी मानों के लिए सत्य है Trichonde मिति अनुपातों के ऐसे संबंद को जो कोण के रूप में दिये गए चर के सभी मानों के लिए सत्य हो Trichonde मिति इसर्वसमिका कहा जाता है तब क्या संबंध Sin Theta Plus Cos Theta is equal to 1 भी एक सर्वसमी का है आईए देखें सर्वसमी का वह त्रिकोण मिती समी करन हम यहाँ एक त्रिकोण मिती अनुपात में सम्बंध ले रहे हैं साइन थीटा प्लस कॉस थीटा is equal to 1 हमें यह चेक करना है कि यह जो सम्बंध है क्या यह सर्वसमी का है यदि थीटा के सभी मानों के लिए यह सम्बंध सत्य हुआ तो यह एक सर्वसमी का होगी परन्तु यदि थीटा का एक भी मान ऐसा मिला जिसके लिए यह सम्बंध सत्य नहीं है तो यह एक सर्वसमी का नहीं होगी चलिए करके देखते है हम thita बराबर 0 degree लेकर चलते हैं इस सम्मंद में हम thita का मान 0 degree रखेंगे तो हमें मिलेगा हम इसे इस तरह से हल कर सकते हैं sin theta के इस्थान पर 0 degree प्लस cos theta के इस्थान पर 0 degree बाइपक्ष में हमने इसका मान रखा है अब देखिए sin 0 degree हम जानते हैं चूंकि sin 0 degree का मान होता है 0 और cos 0 degree जो होती है उसका मान होता है 1 त्रिकोड मिती साड़नी जो है उससे आप त्रिकोड मिती जो साड़नी वहाँ से आप देख सकते हैं इसको तो हम इसका मान रख ले sin 0 degree का मान 0 प्लस cos 0 degree का मान 1 और 0 प्लस 1 हमें मिलेगा इसका मान 1 तो इससे हमें एक प्राप्त हुआ है जो की सम्मंद का दाया पक्ष है इसलिए हम कह सकते हैं कि theta बराबर 0 degree के लिए यह जो सम्मंद है वो सत्य है चलिए अब बात करते हैं theta बराबर 30 degree के लिए यह ले लेते हैं बाए पक्ष में फिर से इसका मान रखते हैं अब theta के स्थान पर 30 degree cos 30 degree इनका मान पुना आप साणी से ले सकते हैं हम जानते हैं कि sin 30 degree is equal to होता है 1 by 2 और cos 30 degree is equal to होता है root 3 by 2 इन मानों को यहां रख दे तो हमें मिलेगा 1 by 2 plus root 3 by 2 और इसको हल करने से हमें मिल रहा है 1 plus root 3 by 2 क्योंकि यहां पर हर समान है जो की 1 के बराबर नहीं है याने यह दाय पक्ष के बराबर नहीं आया तो theta बराबर 30 degree रखने पर यह संबन जो है वो सत्य नहीं हुआ इसका मतलब यह संबन जो है वो सर्वसमिका नहीं है चलिए आगे देखते है तो हमने अभी देखा कि जो संबन हमने लिया था sin theta plus cos theta is equal to 1 के लिए theta is equal to 0 degree पर संबन सत्य है परन्तु theta is equal to 30 degree पर हमने देखा कि यह संबन सत्य नहीं है ऐसी स्थिति में हम यह कहेंगे कि यह सर्वसमिका नहीं है परन्तु theta के किसी मान के लिए यह सत्य है ऐसी स्थिति में इन संबन्दों को कहा जाता है त्रिकोण मित्य समिकरन याने कि sin theta plus cos theta is equal to 1 यहाँ पर एक त्रिकोण मित्य समिकरन है यहाँ संबन्द सर्वसमिका नहीं है परन्तु चूँकी theta के कुछ मान के लिए यह सत्य है इसलिए यह कहेंगे कि यहाँ त्रिकोण मित्य समिकरन है चूँकी कोण के रूप में दिये गए चरके कुछ विशेश मानों के लिए कुछ त्रिकोण मित्य सम्मन यदि सत्य होते हैं तो इन्हें हम त्रिकोण मित्य समिकरन कहते हैं हमने देखा कि theta बराबर 0 degree के लिए यह सम्मन सत्य है लेकिन theta बराबर 30 degree के लिए सत्य नहीं है अतहा हम sin theta plus cos theta equal to 1 को सर्वसमिकर नहीं कह सकते कोण के रूप में दिये गए चरके कुछ विशेश मानों के लिए कुछ त्रिकोण मित्य सम्मन सत्य होते हैं इन्हें त्रिकोण मित्य समिकरन कहते हैं तब क्या हम sin theta plus cos theta is equal to 1 को त्रिकोण मित्य समिकरन कह सकते हैं हमने देखा कि theta is equal to 0 degree के लिए यह सम्मन सत्य है लेकिन theta is equal to 30 degree के लिए सत्य नहीं है अतह sin theta plus cos theta is equal to 1 त्रिकोण मित्य समिकरन है करके देखें दिये गए सम्मन सत्य है theta is equal to 0 degree 30 degree 45 degree 60 degree 90 degree मानों को रखिए और जाज कीजिए कि यह theta के किन मानों के लिए सत्य है पहला cos theta plus sin theta is equal to square root 2 दूसरा 10 square theta plus cos square theta is equal to 2 तीसरा 2 cos square theta is equal to 3 times sin theta चौथा 10 theta into sec theta is equal to 2 square root 3 theta के जिन मानों के लिए त्रिकोण मित्य समिकरन सत्य है वे मान त्रिकोण मित्य समिकरन के हल कहलाते है आईए अब कुछ त्रिकोण मित्य समिकरनों को हल करें कुछ त्रिकोण समिकरन के लिए